बुक का टॉपिक नंबर है जी topic 1.3, international system of units. ठीक है, इसको हम बच्चा जी शॉर्ट फॉर्म में बोलत है SI सिस्टम। कहते नहीं SI सिस्टम इसके यूनिट लिखो, SI सिस्टम इसके, अब भाई SI सिस्टम है क्या भाई? इससे पहले ना ब्रिटिश सिस्टम था, और भी हमारे पास डिफरेंट सिस्टम है। जैसे हमारे यहाँ इस सिस्टम में फोर्स की यूनिट न्यूटन है, उधर उसी सिस्टम में ब्रिटिश सिस्टम में फोर्स का यूनिट क्या है, <clears throat> pounds. Different unit different systems में डिफरेंट यूनिट्स लिए जाते हैं। लेकिन ये है होता क्या है असल में, तो इन्हें पता हो ना ये होता क्या है, फिर ही हम आगे चलेंगे। सबसे पहले तो सिस्टम है किसका, यूनिट्स का। पहले बात तो हमें इसका पता होना चाहिए ये क्या है। इसके बारे में लास्ट टॉपिक में भी बताया थोड़ा सा, इधर दोबारा फिर इसको बता देते हैं। मैं कहता हूँ कि मेरे पास एक हाथी है और एक छोटी मुर्गी है। मैं कहता हूँ हाथी मुर्गी से कोई 800 गुना ज़्यादा वजनी है मैस में। अब मुर्गी किससे कितने गुना वजनी है या उससे कितने, अब इसके लिए हमें एक स्पेसिफिक रेफरेंस चाहिए, वो रेफरेंस प्रोवाइड करता है हमें यूनिट। अब हमें पता है कि मैं चूंकि यहाँ पर मैथ्स की बात कर रहा हूँ तो मैथ्स के लिए एक यूनिट डिसाइड करना है। वो यूनिट मैं सपोज डिसाइड कर लेता हूँ kilogram. मैं कहूँ अभी मुर्गी थी 20 किलो की और हाथी, ओ 20 किलो तो बहुत ज़्यादा हो गया। मैं कहता हूँ जी मुर्गी हमारे पास है जी लेट्स सपोज 5 किलो की, हाथी इसका 800 गुना है, तो 800 मल्टीप्लाई बाई 5 टाइम्स कितना हो गया 4000। तो हाथी कितना हो गया 4000 किलो। अब ये जो रेफरेंस लेने के लिए हम एक रेफरेंस के तौर पर चीज़ यूज़ कर रहे हैं वो हमारे पास क्या होता है, यूनिट। ठीक है, अब ज़रा चलते हैं कि हमारा टॉपिक जो है सिस्टम इंटरनेशनल ये क्या है। अब हुआ कुछ यूँ भाई साहब कि भाई डिफरेंट इलाकों में जब साइंस फैली, एक्सपेरिमेंट्स हुए, physics आई, सारा कुछ होने शुरू हो गया, तो हुआ ये कि भाई एक बंदा अमेरिका में एक्सपेरिमेंट कर रहा है, एक बंदा हमारे पास पाकिस्तान में एक्सपेरिमेंट कर रहा है, इंडिया में एक्सपेरिमेंट कर रहा है। अब उस बंदे ने देखा भाई साहब मैं ले रहा हूँ मैस को किलो में, एक बंदा ले रहा है ग्राम में, एक बंदा किसी और यूनिट में ले रहा है। मैं अपने एक्सपेरिमेंट में length को ले रहा हूँ मीटर में या सेंटीमीटर में, इंडिया में एक बंदा फुट में मेजर कर रहा है सेम एक्सपेरिमेंट को, ऑस्ट्रेलिया में एक बंदा उसी length के यूनिट को आ, उसमें मेजर कर रहा है इंचेस में। अब सब जगह यूनिट डिफरेंट होने की वजह से सेम एक्सपेरिमेंट पर क्या आया, डिफरेंट रिजल्ट्स। तो जाहिर सी बात है उससे जो कॉन्स्टेंट्स बनेंगे वो भी कैसे होंगे, डिफरेंट। ये तो गड़बड़ शुरू हो गई। अब इसी चीज़ के इस मसले को हल करने के लिए हमारे पास एक कमेटी, ठीक है, उसको कहते हैं इंटरनेशनल कमेटी, वो है जी, उसको हम बोलते हैं इधर एक कॉन्फ्रेंस हुई ये ये जो कॉन्फ्रेंस है ये डिफरेंट टाइम्स पर होती है, जो कि यूनिट्स वगैरह को डिसाइड करते हैं और साइंस के डिफरेंट फैक्ट्स जो आते हैं उन्हें डिसाइड करते हैं। इनको इंटरनेशनली परमिट दिया हुआ है, ऐसे समझ लो। General conference on weight and measures, ठीक है, मेजरमेंट्स पर और वेट्स वगैरह पर ये कॉन्फ्रेंस हुई। और इन्होंने 1960 में इन्होंने कहा कि जानी अगर हम जो base quantities है ना, सारी quantities उनसे मिलके बनी हैं, तो अगर हम base quantities के यूनिट को फिक्स कर दें तो आगे आने वाली सारी quantities के यूनिट क्या हो जाएंगे, फिक्स हो जाएंगे, मसला ही हल हो जाएगा, सबको पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, सब बंदे अब इसी के मुताबिक काम करेंगे, तो सब के एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट सेम आएंगे, कांस्टेंट सेम आएंगे, ईच एंड एवरीथिंग सेम हो जाएगी। तो 1960 में सिस्टम इंटरनेशनल, जिसे हम कहते हैं SI सिस्टम में हमारी सात base quantities के यूनिट्स को क्या कर दिया गया, फिक्स कर दिया गया, जो कि उस दिन मैंने लास्ट टाइम लिखे थे। उन यूनिट्स को फिक्स करने से फ़ायदा ये हुआ कि आगे आने वाले derived यूनिट्स भी फिक्स हो गए और होने वाले ईच एंड होने वाले एक्सपेरिमेंट्स और कैलकुलेशंस भी सही हो गई। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जी base यूनिट्स। अब वो base यूनिट्स क्या है, जैसे कि आपको उसके नाम से पता चल रहा है, तो इस कमेटी ने ये 1960 के अंदर जो काम किया उसके अंदर जो base यूनिट्स हमारे हैं वो सात base quantity डिसाइड हुई हुई थी। सात कौन सी? Length, mass, time, temperature, current, intensity of light और हमारे पास आ जाता है amount of substance. ठीक है जी, इनके यूनिट फिक्स कर दिए। कमेटी के मुताबिक length को मीटर में मेजर करेंगे अगर सिस्टम इंटरनेशनल में रहकर काम करना भाई साहब ने। mass के केजी, time के second, kelvin और temperature के kelvin, current के ampere, intensity of light के candela और इसके mole। ये यूनिट फिक्स करने से फ़ायदा क्या हुआ कि आने वाली जितनी भी दूसरी derived quantities बनी थी उनका भी काम साथ इस तमाम कर दिया हमने। अब साथ ही हमारे पास एक टॉपिक है <clears throat> derived यूनिट्स। अब derived यूनिट्स क्या है? Derived quantities के यूनिट्स को हम क्या बोलते हैं? Derived यूनिट्स। इसमें हमारे पास जैसे एक फोर्स, जैसे हम सबसे पहले लेते हैं वेलोसिटी। वेलोसिटी होती है डी बाई टी, तो डी के यूनिट क्या बने? डी मीन डिस्टेंस, डिस्टेंस के क्या बने? मीटर, और time के second, तो क्या बन गए? मीटर पर second. फिर हमारे पास आ जाती है एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होती है? V over T, del V over T, तो इधर से क्या बन जाएंगे? मीटर पर second over second, तो क्या बन गए? मीटर पर second स्क्वायर। और सेम लाइक फोर्स, मोमेंटम, शोमेंटम और ये काफ़ी चीज़ें आती रहती हैं, तो इन सब के फिर यूनिट इसी लिहाज से हमने क्या कर दिए, फिक्स कर दिए। उस कमेटी के मुताबिक ये kilogram, ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर, उसको कंबाइंड फॉर्म में हमने क्या नाम दे दिया, न्यूटन, ठीक है। इसी तरह मोमेंटम आ जाता है, मोमेंटम होता है P is equal to M V. Momentum के बनते हैं kilogram metre पर सेकंड, इसका दूसरा है न्यूटन सेकंड। तो ये यूनिट फिक्स कर दिया। लेकिन एक हमारे पास <clears throat> नई quantities आई, उनसे जो यूनिट बने उनका नाम रखा हमने सप्लीमेंट्री यूनिट्स। सप्लीमेंट्री यूनिट्स ये कैसे यूनिट? ये उन quantities के यूनिट हैं जो सप्लीमेंट्री है। अब सप्लीमेंट्री quantities कौन से? आपने कहा सर आपने तो दो ही पढ़ाई थी, बेस और डिराइव्ड, तीसरी भी है। तीसरी कौन सी है? सप्लीमेंट्री ऐसे समझ लो ना तो बेस के लेवल में एग्जिस्ट करती है ना ड्राइव के। बेस ऐसी थी जो खुद में quantities है, बेस ऐसी quantities जो खुद इंडिपेंडेंट quantities है लेकिन कुछ नई quantities बना सकती हैं। ड्राइव जो खुद किसी से मिलकर बनी है लेकिन कुछ खुद न्यू भी बना सकती हैं। सप्लीमेंट्री quantities ऐसी थी जो ना तो किसी से खुद मिलकर बनी थी, आपने कहा सर बेस में गई, लेकिन लेकिन आगे कुछ बना भी नहीं सकती थी, ड्राइव में भी नहीं गई। तो इस और ऐसी क्वांटिटी जो ना तो इसमें एग्जिस्ट करी है ना इसमें, दरमियान में है, तो इनका नाम क्या रख दिया हमने, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी। जैसे आपके सप्ली वाले बच्चे होते हैं ना, अगली क्लास में होते हैं ना पिछली क्लास में होते हैं, सप्ली में होते हैं, सेम। अब इनके अंदर दो है हमारे पास, <clears throat> एक है जी क्वांटिटी, उसका नाम है जी प्लेन एंगल, और एक है दूसरी सॉलिड एंगल, ठीक है। प्लेन एंगल होता है कि जैसे एक प्लेन है एक्स और वाई, तो इसके अंदर जो एंगल बन रहा होगा वो प्लेन एंगल होगा, और ये होता है टू डायमेंशन क्योंकि एक्स और वाई। सॉलिड एंगल ऐसा एंगल जो कितने डायमेंशन होता है, थ्री। अब इनके यूनिट्स कौन कौन से हैं? इसका एक यूनिट है पहले वाले का रेडियन और दूसरे का स्टीरेडियन। ये आएगा जी टू डायमेंशन और ये आएगा जी थ्री डायमेंशन। टू डायमेंशन और थ्री डायमेंशन हमारे पास ये आ जाते हैं। <clears throat> अब रेडियन क्या होता है? रेडियन होता है कि अगर आपके पास एक सर्कल है, उसके सेंटर से यहाँ तक का रेडियस है, अगर आपने उस पर ऊपर आर्क लगाई और आर्क की length, जो ये वाली length है एस, ये बराबर आ जाती है आपके रेडियस के, तो जो अंदर एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, वन रेडियन। क्योंकि S is equal to R theta, theta is equal to S over R, as S is equal to R तो आर ओवर आर क्या आ जाएगा, वन, तो एंगल क्या आ जाएगा वन, तो जो एंगल बना होगा वो वन रेडियन होगा। दूसरा क्या है? <clears throat> दूसरा आपके पास एक कोई सफेयर है, ये सर्कल है तो ये टू डायमेंशन है, ये है जी सफेयर, ये होगा थ्री डायमेंशन। इस सफेयर जैसे आपके पास तरबूज नहीं होता, तरबूज के अंदर आप अक्सर लेने जाओ तो आप टाकी लगवा लेते हो, सेम इस तरबूज के अंदर आपने इधर से कोई छुरी वगैरह से लगाई और बिल्कुल इसके सेंटर पे चले गए, और सेंटर पे जाने के बाद आपने इसके अंदर कोननुमा पूरा तरबूज का टुकड़ा निकाल लिया। अगर उस तरबूज के टुकड़े जो आपने निकाला है उसके ऊपर ये जो एरिया है ये बराबर आ जाए इस तरबूज के इधर और इधर के रेडियस के स्क्वायर के, तो अंदर जो एंगल बना होगा वो कितना बना होगा, वन टी रेडियन, ठीक है। और चूंकि ये थ्री डायमेंशन में नजर आएगा इसलिए इसको कितना बोलते हैं हम, थ्री डायमेंशन एंगल या सॉलिड एंगल। नेक्स्ट <clears throat> ये हो गया। अब आगे हमारे पास आ जाता है जी scientific notation, ठीक है। साइंटिफिक का मतलब होता है लॉजिकल, तो आ गया जी scientific notation, ठीक है। साइंटिफिक का मतलब होता है जी लॉजिकल, नोटेशन का मतलब होता है ऐसे कर लो जी राइट, राइट करना, लिखना। अब scientific notation क्या बोला है ये देखो, अगर मैं कहूँ यार आपका वजन कितना, आपको कि सर अस्सी किलो लगा लो, ठीक है। मैं कहूँ भी हाथी का कितना, आपको कि सर चार हज़ार किलो लगा लो। मैं कहूँ पहाड़ का कितना है, नहीं पहाड़ में जाते, अर्थ पे जाते हैं डायरेक्ट। अर्थ का कितना, आपको कि सर अर्थ का तो बहुत ज़्यादा है। मैं कहा कितना ज़्यादा है, तो मेजर करेंगे ना तो मेजर करेंगे ना तो आपके किसी भी नंबर के साथ बहुत ज़्यादा क्या लगेंगे, ज़ीरो लगेंगे। अब इन ज़ीरो इतने ज़्यादा को लिखने के लिए बड़ी खपत है। अब आ जाओ ऑपोजिट साइड में, मैं कहूँ ये तो आ गया आपका वजन, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि भाई आपकी हाइट कितनी है, आपको कि सर हाइट लगा ले जी वन मीटर, या आपको कि सर हाइट लगा लो जी वन पॉइंट फाइव मीटर। मैं कहूँगा दरख्त की हाइट कितनी है, आपको कि सर लगा लो let's suppose तीन मीटर। मैं कहूँगा अब ये बताओ कि जो एटम है उसका साइज़ कितना, आपको कहा सर वो तो zero point zero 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 one होगा या टू होगा। मैंने कहा अच्छा न्यूक्लियस का सर वो तो zero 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 पता नहीं कितने ज़ीरो लगाने के बाद आएगा। तो ये ये लिखना ना बड़ा अजीब सा लग रहा है, इसको एक लॉजिकल वे में लिखे, एक तो पता नहीं लगना कभी कितने ज़ीरो लिखे हुए हैं पैसे ही, दूसरा पता लग भी गया तो समझ नहीं आनी है कि वैल्यू को पढ़ना क्या है, तो इसको पढ़ने में बड़ी हमें मुशक्क़त ही करनी पड़ रही है, समझ नहीं आ रहा, गलत भी हो सकती है। तो इसके लिए एक नया तरीका लगा निकाला गया जिसको हम बोलते हैं scientific notation. उसके मुताबिक अगर आपने फोर थाउजेंड को scientific notation में लिखना तो आप लिखोगे फोर थाउजेंड, कोई भी नंबर होना उसका डॉट, अगर आप उसको डॉट नहीं नज़र आ रहा तो डॉट हमेशा उसके लास्ट में होगा। आपने डॉट को मूव करना है फर्स्ट नौ ज़ीरो डिजिट तक। लो जी एक दो तीन, तो फोर पॉइंट डॉट है आ गया zero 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 into ten की पावर क्या लिखेंगे, कितने पॉइंट्स हमने मूव किया होगा डॉट तीन। अब याद रखना कि डॉट अगर लेफ्ट साइड पर मूव करवाएगा तो टेन की पावर बनेगी पॉजिटिव में, और अगर राइट साइड पर मूव करवाएगा तो नेगेटिव में। और इसकी डेफिनेशन क्या है, <clears throat> writing a value in to the power of ten is called scientific notation, ठीक है। <clears throat> जैसे अब ये कोई वैल्यू है zero point zero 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 one four nine, इसको लिखना आपने scientific notation में। आप डॉट को मूव करो एक दो तीन चार पाँच छः, तो वन पॉइंट फोर नाइन डॉट इधर आ गया इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक है। जैसे अब इस वैल्यू को मैं लिखता हूँ इधर दोबारा से फोर, नई वैल्यू लिखते हैं कोई और, six one five nine two seven eight, इसको लिखना। तो अब जाहिर सी बात इसका डॉट यहाँ होगा, आप लिखो भाई, आपको कैसे एक दो तीन चार पाँच छः, तो सिक्स पॉइंट वन। जो आगे की डॉट के बाद जो हिस्सा रह जाता है ना वो आप पूरा लिखो आधा लिखो वो कोई मसला नहीं होता, लेकिन कम से कम एक दो लिखो। इंटू टेन की पावर कितने थे, एक दो तीन चार पाँच छः, तो टेन की पावर सिक्स। लेकिन अगर ये वैल्यू होती यूँ zero point zero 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 six one five nine two seven eight, तो इसको कैसे लिखते, इसको भी ऐसे ही लिखते, बट इसमें बाकी वाला जो हिस्सा है हम उसे लिखे ना लिखे कोई मसला नहीं है। एक दो तीन चार, तो six point one five into ten की पावर माइनस फोर। तो इस तरह इस तरह के वे को लिखना क्या कहलाता है, scientific notation. तो अब जो हमारे पास अर्थ का इतना बड़ा mass था तो उसे scientific notation में पता कितना लिखा होता है, सिक्स पॉइंट जीरो टेन की पावर ट्वेंटी फोर। इसका मतलब समझे, इसका मतलब समझे दिया, इसका मतलब क्या बना कि सिक्स के साथ आपने कितने ज़ीरो लगाने हैं, ट्वेंटी फोर। तो टेन की पावर जो थ्री है उसको किस में लिखा जाता है, टेन की पावर थ्री को <clears throat> एक दो तीन, तो जो पावर होती है उतने ज़ीरो होते हैं। तो अगर माइनस फोर है तो फिर माइनस फोर है तो वन से पहले तीन ज़ीरो आ जाते हैं, पॉइंट पहले चला जाता है। यानी कि अगर माइनस फोर टेन की पावर माइनस फोर को लिखना है तो ये लिखोगी zero point zero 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 one, तो देखो एक दो तीन चार, ठीक है जी, ऐसे चलता है। अच्छा, इसके आगे एक टॉपिक नहीं है आपकी बुक का, लेकिन आपको पता होना चाहिए वो क्या चीज़ है। ये है जी prefixes, ठीक है, prefixes या प्रीफिक्स, ये क्या होता है, ये कुछ एक कमेटी ने ना ऑलरेडी डिसाइड करके रखा हुआ है कि हमने टेन की पावर, जो कि बहुत ज़्यादा बार बार यूज़ होने वाले टेन की पावर है ना, उनको ऑलरेडी उन्होंने ना अल्फ़ाबेटिक नंबर से डिनोट करना शुरू कर दिया, ठीक है। अब वो अल्फ़ाबेट्स हमारी इंग्लिश लैंग्वेज के भी हैं, ग्रीक के भी हैं, लैटिन के भी हैं, तो वो डिफरेंट है, इनको हम बोलते हैं प्रीफिक्स। तो अगर कहीं पर लिखा होगा ना कि वो वाला नंबर है तो हमें पता लग जाना चाहिए कि असल में ये टेन की पावर इतनी है। अब उन्होंने इसको फिक्स किया हुआ है, जैसे कि टेन की पावर माइनस टू, टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस सिक्स, टेन की पावर माइनस नाइन, ये मोस्टली फेमस जो हम यूज़ करते हैं। इधर टेन की पावर थ्री, टेन की पावर सिक्स, टेन की पावर नाइन, टेन की पावर ट्वेल्व। तो इनको अलग अलग से नाम दिए हुए हैं उन्होंने prefixes को। जैसे टेन की पावर टू है, इसको बोलते हैं हम सेंटी, तो इसको हम सी से जाहिर करते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर कहीं पर लिखा होगा टेन सेंटी, इसका मतलब पता क्या बना, टेन इंटू सी की वैल्यू कितने आ गई, माइनस टू मीटर, तो ये बनेगा। आ, इसको कहते हैं हम मिली, इसको एम से जाहिर करते हैं। तो अगर लिखा होगा वन एम एम तो इसका मतलब क्या बना, वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। इसको कहते हैं माइक्रो, माइक्रो मीन छोटा, ये माइक्रो। तो वन माइक्रोमीटर का मतलब क्या होगा, वन इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर। इसी तरह इसको बोलते हैं नैनो। तो इसका पूरा टेबल आपकी बुक के scientific notation से नेक्स्ट पेज पे दिया हुआ है। अच्छा, इसको बोलते हैं जी हम किलो, तो ये होता है के से। इसको बोलते हैं जी मेगा, ये होता है जी कैपिटल एम से। इसको बोलते हैं जी गीगा, कैपिटल जी से। और इसको बोलते हैं जी टेरा, टी से। तो जैसे कि आप मेमोरी कार्ड में नहीं कहते M B megabyte, G B gigabyte, T B terabyte, तो वो टेन की पावर्स को इंडिकेट कर रहे होते हैं। ये होते हैं जी हमारे पास prefixes. नेक्स्ट हमारे पास आते हैं जी कन्वेंशन फॉर इंडिकेटिंग यूनिट्स, वो हम फिर अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ओके जी।